तो दोस्तों आज है फोर्थ फरवरी 2024, बात करेंगे इस वीडियो पे रेलवे सेक्टर की दिग्गज कंपनी IRFC की शेयर के बारे में, जिसके ऊपर लगातार मेरा खरीदारी करने का राय था। इवन आज भी मेरा राय एकदम सेम है। तो दोस्तों बम्पर रिटर्न देने के बाद लास्ट पाँच दिन पे यानी पांच ट्रेडिंग डेज पे हमने देखा शेयर में थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन करता हुआ नजर आया। जैसे कि आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर शेयर लास्ट ट्रेडिंग वीक पे पूरा पूरा कंसोलिडेट किया, कभी थोड़ा सा करेक्शन हुआ, कभी बीच में थोड़ा रिकवर करने की कोशिश, रेजिस्टेंस मिला और एट the end Friday के दिन शेयर क्लोजिंग दिया एक सौ अड़सठ रुपये नब्बे पैसे पे around zero point five nine percent गिरावट के साथ। तो दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो पे IRFC से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट लेटेस्ट अपडेट, साथ में आपका आगे का रणनीति क्या हो सकता है IRFC की शेयर को लेके। तो चलिए एक एक करके शुरुआत करते हैं। बट सबसे पहले दोस्तों हम चलेंगे बजट के ऊपर, क्योंकि इस बार बजट में हमने देखा था खास करके रेलवे सेक्टर सबसे ज़्यादा फोकस में रहने वाला सेक्टर था और जिसके चलते ये सारे जो रेलवे सेक्टर्स की कंपनीज है, जैसे कि IRFC की बात करें, आरवीएनएल की बात करें या इरकॉन की बात करें या राइट्स लिमिटेड की बात करें, बहुत अच्छा रिटर्न दिया था। जैसे कि आप देख सकते हो कि बजट के ऑलमोस्ट एक से दो, एक दो, दो महीने ज़्यादा बोल दिया, एक से डेढ़ महीने पहले से ही आप देख सकते हो शेयर में ऑलमोस्ट 78% की मूवमेंट हमें देखने को मिला था। उसके बाद बजट जैसे ही ओवर हो गया, शेयर में थोड़ा बहुत हमें कंसोलिडेशन देखने को मिला। तो ऐसा क्या हुआ कि हमारे फाइनेंस मिनिस्टर द्वारा कौन से स्टेटमेंट की वजह से एक्चुअली ये सारे रेलवे स्टॉक्स खास करके बजट के दिन थोड़ा सा हमें करेक्शन देखने को मिला था। तो देखिए सबसे पहली बात यह है कि मार्केट का एक एक्सपेक्टेशन था और एक्चुअल में हुआ क्या। अब चलिए, मार्केट का एक्सपेक्टेशन था, किसने कहा था कि इस बार 20% के ऊपर एलोकेशन रखेगा आपके बजट में, ठीक है, मतलब जो कैपेक्स एलोकेशन होता है ना वो इंक्रीज होगा। बट कितना इंक्रीज हुआ आप देखिए, पहले कितना था 2.4 लाख करोड़, इस बार दोस्तों बढ़ के हो चुका है 2.55 लाख करोड़। अब देखिए उम्मीद से ज़्यादा तो नहीं हुआ बट थोड़ा सा कम हुआ एक्चुअली। कितना हुआ टोटल 5%, और कितना एक्सपेक्टेड था ऑलमोस्ट 10 से 20%। मेरे बात को पकड़ने की कोशिश कीजिए, कितना इंक्रीज होने का एक्सपेक्टेड था 10 से 20%, हुआ कितना 5%। और जिसके कारण एक्चुअली ये सारे रेलवे स्टॉक जो कि ऑलमोस्ट बजट के एक से डेढ़ महीने पहले से इतना अच्छा मूव दिया था, उसमें सडन ड्रॉप देखने को मिला या तो कंसोलिडेशन देखने को मिला IRFC की तरह। क्लियर हो चुका है। अब बात करेंगे बजट जैसे ओवर हो चुका है, बहुत सारे ब्रोकरेज ने इसको कवर किया, बहुत सारे एनालिस्ट ने इसको कवर किया, बहुत सारे एनालिस्ट ने अपना, अपना स्टेटमेंट दिया कि ये बजट में कौन कौन सी रेलवे स्टॉक्स को यहाँ पे फायदा मिल सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ रेलवे स्टॉक्स की यहाँ पे नाम भी मेंशन किया, मैं आपको थोड़ा शेयर करना चाहूँगा कि एनालिस्ट द्वारा यहाँ पे आप देख सकते हो, जैसे कि इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन यानी IRFC, Titagarh rail system limited, उसके साथ साथ Texmaco rail and engineering limited could be key benefit of Nirmala Sitharaman's budget 2024 announcement. तो जो मार्केट एनालिस्ट है उनके अकॉर्डिंग ये जो तीन कंपनीज है रेलवे से, एक हो गया टैक्सएमको, टीटागढ़ रेल और IRFC, ये तीन को सबसे ज़्यादा बेनिफिट मिल सकते हैं। तो कहीं ना कहीं यहाँ से भी एक अच्छा हमें हिंट मिल रहा है। उसके बाद देखिए जो बजट में अनाउंसमेंट हुआ रेलवेज के अंदर लगभग पाँच परसेंट के एलोकेशन इंक्रीज़ किया, इसके ऊपर बेस करके कुछ ब्रोकरेज ने अपना जो टारगेट दिया। मैं आपको थोड़ा दिखाना चाहता हूँ कि IRFC के अंदर क्या टारगेट आया है यहाँ पे ब्रोकरेज द्वारा। ये देखिए IRFC के ऊपर यहाँ पे टारगेट दिया, you can expect target in IRFC range from 220 to 500 rupees. तो दोस्तों आपको क्या <coughs> लगता है कि IRFC का शेयर पाँच सौ रुपये पे जाने के लिए कितना महीनों या कितना साल लग सकता है आपके अकॉर्डिंग? तो यहाँ पे जो टाइम फ्रेम मेंशन किया बेसिकली दो महीने से लेके डेढ़ साल, तो इनके अकॉर्डिंग दो महीने के भीतर भीतर शेयर 220 या 210 के आसपास पहुंच सकता है और मैक्सिमम जो यहाँ पे टारगेट दिया है 500 का, वो अचीव करने में मैक्स टू मैक्स यहाँ पे डेढ़ साल के आसपास लग सकता है। तो I think कि देखिए अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा बहुत जल्दी अचीव हो जाएगा, ऐसा कोई इम्पॉसिबल वाला पार्ट नहीं है। ऑलरेडी हमने देखा शेयर कितना लास्ट ईयर 25-26 में था, आज देखते देखते देखिए कहाँ से कहाँ पहुँच गया। तो ये देखिए वो डिपेंड करता है टाइम, टाइम टू टाइम के साथ, बहुत सारे सिचुएशन को ऊपर बेस करके, ठीक है। तो अगर सब कुछ ठीक ठाक हुआ तो I think बहुत जल्दी अचीव हो सकता है। उसके साथ साथ मैं आपको एक और चीज़ दिखाना चाहूँगा। पहले तो आप देख लीजिए, देखिए बहुत सारे कंपनीज का रिजल्ट आउट हुआ है, बहुत सारे कंपनी के रिजल्ट आउट आगे भी होगा। तो यहाँ पे IRFC का रिजल्ट का जो डेट है वो अनाउंसमेंट फिलहाल हो चुका है। डेट है दोस्तों नाइन्थ फरवरी 2024 को। दो चीज़ अनाउंसमेंट होगा, एक फाइनेंशियल रिजल्ट, दूसरा अदर्स बिजनेस जो यहाँ पे मैटर है, तो उसमें हो सकता है फंड रेजिंग या इस टाइप की कुछ ना कुछ अनाउंसमेंट होने का चांस है। और आप सभी को मैं रिक्वेस्ट करूँगा प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख दीजिए। 9 फरवरी के दिन जैसे ही कंपनी का रिजल्ट और उसके साथ साथ जो बिजनेस अपडेट आएगा तुरंत मैं आपको सबसे पहले वीडियो के साथ शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो 9 फरवरी बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख दीजिए, ठीक है। अब बात करेंगे लास्ट डे। लास्ट डे देखिए हो सकता है कि शेयर में या लास्ट कुछ दिनों पे थोड़ा करेक्शन जरूर देखने को मिला, बट नेक्स्ट डे यानी कल के लिए मंडे के लिए लगभग 8,900 के ऊपर शेयर ऑलरेडी एम ऑर्डर लग चुका है बाइंग साइड में। साथ ही साथ हमने ये भी देखा कि इसमें डिलीवरी रेट भी काफ़ी अच्छा देखने को मिला, कितना 6 करोड़ के ऊपर शेयर टोटल वॉल्यूम ट्रेड हुआ। इसमें डिलीवरी जो टोटल क्वांटिटी था 2 करोड़ 30 लाख से ज़्यादा, और परसेंटेज ऑफ डिलीवरी की बात करें 37.30% के आसपास हमें डिलीवरी का रेट देखने को मिला। यानी ओवरऑल बात करें देखिए अभी शेयर थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग भी होगा, because कोई भी कंपनी जैसे कि इसके पहले भी आपको कहा था हमेशा चल नहीं सकता, एक सर्टेन लेवल जाने के बाद रेजिस्टेंस भी मिलेगा, थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग भी होगा, थोड़ा कंसोलिडेशन भी करेगा। तो आइडियल टाइम है दोस्तों इसमें जब कंसोलिडेशन करे, जैसे कि इसके पहले भी आपको कहा था, जो लोग इस चैनल को रेगुलर फॉलो करते हैं उनको अच्छे से मालूम होगा, शेयर जब चल रहा था 70 71 75 80 के नीचे काफ़ी महीनों तक हमने देखा था शेयर कंसोलिडेट किया था, ठीक है। उस लेवल पे बाई करने की एक आइडियल पोजीशन था, because उस टाइम पे उसके पहले शेयर अपना ऑल टाइम हाई टच भी किया था 92 पे। उसके बाद देखिए एकदम से ब्रेकआउट हुआ, शेयर सीधा सीधा आज के रेट में पहुंच चुका है ऑलमोस्ट 200 के आसपास, अपना ऑल टाइम हाई भी टच किया 192 पे, और उसके बाद देखिए आज के रेट में एक सौ अड़सठ के आसपास शेयर आपको मिल रहा है। अब चलिए आपका क्या रणनीति हो सकता है वो मैं आपको सीधा सीधा टेक्निकल चार्ट पर को लेकर चलता हूँ, वहाँ पे जाके थोड़ा डिटेल में डिस्कस करेंगे।
कर लिया IRFC की लास्ट तीन महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न। शुरुआत करेंगे एनालिसिस, बट उसके पहले अगर आपको वीडियो भी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इंपॉर्टेंट शेयर की रिकमेंडेशन पाने के लिए, इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए हर रोज़। तो फिलहाल देखिए, एक टाइम था जब आज से लगभग चार पाँच दिन पहले शेयर का जो आर एस आई इंडेक्स वो हमने देख ला था कि 80 प्लस चल रहा था। याद होगा शायद आपको, आपके साथ मैं शेयर भी किया था बहुत बार कि देखिए R V N L, I R F C कितना ज़्यादा ओवरबॉट जोन पे चल रहा है। मैं आपको क्या कहा था कि देखिए शेयर में करेक्शन होगा और शेयर न्यूट्रल जोन पे भी आएगा। देखते देखते वो जो ओवरबॉट जोन पे शेयर चल रहा था वो फिर से कहीं ना कहीं स्ट्रॉन्ग जोन पे पहुंच चुका है, यानी ओवरबॉट जोन पे एटलीस्ट आज नहीं है। अब मैं आपको थोड़ा डिटेल में दिखा रहा हूँ। ये देखिए शेयर में बाई करने का आइडियल मौका है ये वाला पोजीशन, जब शेयर एकदम क्या कंसोलिडेट करे, कंसोलिडेशन फेज में चले। यहाँ पे भी आप बाई कर सकते थे जब हमने देखा था 100 के आसपास, 95 100 के आसपास शेयर थोड़ा कंसोलिडेशन फेज में चल रहा था। फिर से देखिए मौका आ चुका है। अगर आप गौर से ऑब्जर्व करोगे, ये शेयर मैं आपको शॉर्ट फ्रेम में दिखाता हूँ। ये देखिए शेयर अपना ऑल टाइम हाई इस लेवल पे टच किया था 192 पे। मेरे बात को अच्छे से पकड़ने की कोशिश करना, यही शेयर आज की डेट पे आपको मिल रहा है 168। यानी अगर परसेंटेज वाइज कैलकुलेट करके देखोगे आपको IRFC का जो शेयर है लगभग 9 से 10% डिस्काउंटेड वैल्यूएशन में मिल रहा है अपने जो ऑल टाइम हाई है उसके साथ अगर कंपेयर करें तो। यानी देखिए यहाँ पे जो लोग सोच रहे हैं कि ओएफएस आने का, जैसे कि इसके पहले भी मैं इस टॉपिक को कवर किया था कि देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उतना बेवकूफ़ भी नहीं है। सबसे पहली बात ऑलरेडी हमने देख चुका है कि जितने भी कंपनीज को ओएफएस आया था सारी शेयर अपना ऑल टाइम हाई के आसपास ही चल रहा था। अब देखिए IRFC का शेयर 9 से 10% डिस्काउंट में तो आज भी मिल रहा है। तो देखिए गवर्नमेंट की ओएफएस आने का चांस इमीडिएट काफ़ी कम है, बट हाँ अगर शेयर चल चुका तो उस केस में मैं बोलूँगा फिर से पहले जैसा वेट कीजिए। बट अगर आपको परचेस करना है तो आपके लिए 165 या 170 के भीतर जो भी लास्ट डे हमने देखा शेयर देखने को मिला, ये एक आइडियल पोजीशन है बाई करने के लिए। मेरी बात को अच्छे से पकड़ने की कोशिश करना कि मैं कौन सी टारगेट को यहाँ पे हिट करने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो सपोज अगर शेयर में सडन गिरावट हो जाता है तो कहाँ तक गिर सकता है। बीच में हमने देखा था अपना ऑल टाइम हाई जब यहाँ पे टच किया था 192 पे, उसके ठीक एक दिन बाद ही यहाँ पे आप देख सकते हो शेयर यहाँ पे नीचे की तरफ मूव किया और लगभग 150 से 155 के भीतर एक अच्छा सपोर्ट मिला। तो शेयर अगर इस लेवल से खसकता है, मतलब थोड़ा बहुत करेक्शन होता है, तो मैक्स टू मैक्स मेरे अकॉर्डिंग 150 से 155 तक जाने का चांस है, because यहाँ पे एक अच्छा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है। ऊपर की तरफ बात करें ऐसा तो देखिए है जो भी है वो अपना ऑल टाइम हाई है 192, वहाँ पे एक बेसिकली रेजिस्टेंस है। लास्ट डे भी इवन हमने देखा था कि शेयर थोड़ा ऊपर मूव करने की कोशिश किया था, 180 के अराउंड एक अच्छा रेजिस्टेंस मिला था और फिर से नीचे आके क्लोजिंग दिया था। तो इमीडिएट अगर आपको बाई करना है, सबसे पहली बात देखिए बड़े कंपनी बन चुका है ये आज की डेट में, कोई मिड कैप या स्मॉल कैप कंपनी नहीं है, लाखों करोड़ के ऊपर इसका मार्केट वैल्यूएशन पहुंच चुका है।
तो उतना पेशेंस आपके अंदर होना चाहिए। जबकि हमने देखा था आज से लगभग कुछ महीनों पहले देखिए शेयर यहाँ पे क्या कर रहा था, कंसोलिडेशन में चल रहा था दिसंबर की फर्स्ट या सेकंड वीक तक। उसके बाद ही देखिए शेयर में एकदम से रैली देखने को मिला, क्लियर हो चुका है। तो I think आगे अगर एक दो महीने और कंसोलिडेशन देखने को मिले तो आपको ज़्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है, थोड़ा पेशेंस रखिए, देखना आज नहीं तो कल। जैसे कि हमारे एनालिस्ट बंधु द्वारा भी मेंशन किया कि शेयर 220 से 500 तक जाने का पॉसिबिलिटी है, तो मेरे अकॉर्डिंग भी पॉसिबिलिटी है, जरूर है, बट थोड़ा पेशेंस भी आपको दिखाना पड़ सकता है। बाकी दोस्तों आपके पास अगर शेयर है तो I think आप बहुत अच्छे प्रॉफिट में होंगे, प्रॉफिट एंजॉय कीजिए और होल्ड कीजिए। तो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।